Hello all, this is Sanvi Sharma. I welcome you all to my YouTube channel Soulful Journey. आइए जानते हैं aaj ki energy आपकी और आपके पार्टनर की किस तरह की रहने वाली है। आज आप अपने पार्टनर के बारे में क्या सोचने वाले हैं, आपके पार्टनर आपके बारे में क्या सोचने वाले हैं, आप दोनों का थॉट प्रोसेस एक दूसरे को लेकर किस तरह का रहने वाला है, आप दोनों इस रिलेशनशिप के बारे में क्या माइंडसेट रखने वाले हैं, आइए जानते हैं। सो, मैं रैंडमली इस डेक को दो पार्ट्स में डिवाइड कर लेती हूँ। सबसे पहले हम देखेंगे आपके पार्टनर की एनर्जी। आज आपके पार्टनर आपके बारे में, इस रिलेशनशिप के बारे में क्या सोचने वाले हैं। आज आपके पार्टनर का थॉट प्रोसेस आपको लेकर, इस रिलेशनशिप को लेकर किस तरह का होगा। तो पहला कार्ड है फाइव ऑफ कप्स का कार्ड है। The next card is king of coins का कार्ड है। The next card is queen of wands का कार्ड है। The next card is the sun का कार्ड है। The next card over here is two of swords का कार्ड है। सो, आज आपके पार्टनर की एनर्जीज में मुझे बहुत स्ट्रॉन्ग कंफ्यूजन नजर आ रही है। आपके पार्टनर को ऐसा महसूस होगा कि वो तो ये रिश्ता बहुत पहले से खो चुके हैं, इस रिश्ते में अब उनके पास कुछ भी नहीं बचा है। एक फीलिंग ऑफ लॉस आपके पार्टनर के अंदर जनरेट होती हुई नज़र आ रही है। आपके पार्टनर को ये महसूस होगा कि उन्होंने तो कभी भी नहीं सोचा था कि इस रिश्ते में कुछ ऐसा घटित हो जाएगा। उन्होंने तो कभी भी नहीं सोचा था कि वो अपने इस रिश्ते को जी नहीं पाएंगे, वो आपको खुशियां नहीं दे पाएंगे, लेकिन उन्होंने अपने कर्मों से ये क्या कर दिया जिसकी वजह से आज आप दोनों के बीच में हमेशा के लिए ये सेपरेशन हो गया है। ठीक है, तो आपके पार्टनर कुछ इस तरह से चीज़ों के बारे में सोचते हुए नजर आ रहे हैं। आपके पार्टनर ये बात महसूस करेंगे कि आप एक ऐसी पर्सनालिटी हैं जो किसी भी चीज़ को हाथ लगाएं वो चीज़ सोना बन जाए। आप अपने पार्टनर की ज़िंदगी में आए, ये यूनिवर्स की ब्लेसिंग थी उनके लिए, लेकिन आपके पार्टनर आपको संभाल ही नहीं पाए, आपके प्यार को संभाल ही नहीं पाए। आपके पार्टनर आज आपको लेकर पॉजिटिव थॉट्स रखेंगे, लेकिन खुद को लेकर बहुत ही ज़्यादा नेगेटिव एनर्जीज में आज मुझे आपके पार्टनर नज़र आ रहे हैं। आपके पार्टनर को ये महसूस होगा कि अब आप अपनी लाइफ में आगे की ओर बढ़ चुके हैं, आप अपनी लाइफ में अब अपने पार्टनर को कभी एंटर नहीं करने देंगे। आपके पार्टनर ने आपको जो दुख दिया, जो आपको तकलीफ दी, उसे आपने अपनी पावर बनाकर अपनी लाइफ में कॉन्फिडेंस हासिल किया है। तो अब आप अपने पार्टनर के ऊपर ट्रस्ट क्यों करेंगे? ये जो सवाल हैं उनके, वो खुद से ही होंगे और जवाब भी वो खुद ही देते हुए मुझे यहाँ पर नजर आ रहे हैं।
आपके पार्टनर को ऐसा महसूस होगा कि आपने अपने जीवन के अंदर बहुत मुश्किल से स्टेबिलिटी हासिल की है और उनका कोई हक नहीं बनता है आपकी लाइफ की स्टेबिलिटी को दोबारा से शेक करने का, उन्हें कोई हक नहीं बनता है आपकी लाइफ को अनस्टेबल बनाने का, ठीक है। तो यहाँ पर मुझे आपके पार्टनर आपके बारे में बहुत ज़्यादा डीपली सोचते हुए नज़र आ रहे हैं और ख़ुद को हर एक चीज़ के लिए दोष देते हुए नज़र आ रहे हैं, क्योंकि आज आपके पार्टनर एक क्रॉस रोड की सिचुएशन पर आकर खड़े हो जाएंगे। आपके पार्टनर दूर से तो ऐसे दिखाएंगे जैसे उनकी ज़िंदगी के अंदर कुछ भी ऐसा नहीं चल रहा है जिस पर उन्हें कन्फ्यूजन हो, बट आज आपके पार्टनर आंखें बंद करके वो सिचुएशन देखने वाले हैं जो ये THIRD PARTY उन्हें दिखाने की कोशिश कल से कर रही है। आपके पार्टनर की आज एनर्जी में कंप्लीट मैनिपुलेशन यहाँ पर मुझे नज़र आ रही है। वो डिसीजन नहीं बना पाएंगे, सिर्फ अपने आप को आपके पार्टनर कोसते हुए ही मुझे नज़र आ रहे हैं। आपके पार्टनर अपनी एनर्जीज को रीगेन करें, उसके लिए आप कमेंट सेक्शन में 777 हार्ट टाइप कीजिएगा। आपके जो ये पर्सन हैं ये इन लोअर एनर्जीज की ओर बढ़ते चले जा रहे हैं और सामने से अब हम फुल मून की तरफ भी बढ़ रहे हैं, तो ऐसा ना हो कि आपके पार्टनर बहुत ही ज़्यादा डिप की एनर्जीज में चले जाएं। सो कमेंट सेक्शन में 777 हार्ट टाइप कीजिएगा, ठीक है। सो आइए जानते हैं आपकी एनर्जीज आज किस तरह की रहने वाली हैं। आप अपने पार्टनर के बारे में, इस रिलेशनशिप के बारे में क्या सोचने वाले हैं। आपका थॉट प्रोसेस अपने इस रिलेशनशिप को लेकर, अपने पार्टनर को लेकर किस तरह का होगा, आइए जानते हैं। तो पहला कार्ड है यहाँ पर the empress का कार्ड है। The next card is knight of wands का कार्ड है यहाँ पर। The next card over here is the high priestess का कार्ड है। The next card over here is three of wands का कार्ड है। The next card over here is three of coins का कार्ड है। आज आपको ये महसूस होगा कि आपकी लाइफ के अंदर ना अजीब सा असंतुलन हो रहा है। ये कोई नॉर्मल बात नहीं है। ये आपका जो बैलेंस है ये कोई शेक करने की कोशिश कर रहा है, आपको ऐसा महसूस होगा। और इस चीज़ का डाउट आपको किसी लेडी के ऊपर रहने वाला है। आपको ऐसा लगेगा कि या तो आपके पार्टनर की साइड से या आपकी साइड से कोई ऐसी लेडी है जो इस रिलेशनशिप को एस्टैब्लिश नहीं होने देना चाहती है, जो इस रिलेशनशिप को पूरे जड़ से ख़राब करने की कोशिश कर रही है। सो ये बहुत बड़ी चीज़ है जो आप इस बात को समझ पा रहे हैं कि आपकी अपनी एनर्जीज भी किसी और की वजह से ख़राब हो रही हैं। आप आज इस एनर्जी के प्रति बहुत ही ज़्यादा डिफेंसिव होते हुए नज़र आ रहे हैं। आप ये सोचेंगे कि किसी और की वजह से आपके आपको अपने रिश्ते को ख़राब नहीं करना है। आप अपने रिश्ते को किसी और की वजह से कॉम्प्रोमाइजिंग स्टेट में नहीं लेकर जा सकते हैं। तो आप अपने कंफर्ट जोन से बाहर नहीं निकलेंगे। ये THIRD PARTY तो पूरी कोशिश कर चुकी है आपको भी आपके पार्टनर से डिटैच करने की। आप आज अपने पार्टनर के साथ अपने फ्यूचर के बारे में सोचते हुए नज़र आ रहे हैं। आपको भी ये चीज़ महसूस होगी कि आपके पार्टनर के घर का कोई पर्सन है जो आपके पार्टनर को मैनिपुलेट कर रहा है, या कोई ऐसा पर्सन है जो आपके पार्टनर के बहुत ज़्यादा क्लोज है, ठीक है, वो आपके पार्टनर को मैनिपुलेट करने की कोशिश कर रहा है। आज आपको अपनी फैमिली की तरफ से भी बहुत ज़्यादा प्रेशर एक्सपीरियंस होगा। आपकी फैमिली भी आपको मैरिज के लिए प्रेशराइज करती हुई मुझे यहाँ पर नज़र आ रही है, बट ये प्रेशर आप बहुत ईजिली हैंडल कर लेंगे। बट आपकी ये अवेकनिंग की जो कुछ भी आज आपके रिलेशनशिप में हो रहा है वो किसी और की वजह से हो रहा है, ये अवेकनिंग बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है एंड आप बहुत समझदार हैं। आज समझदारी से अपनी एनर्जीज को चैनलाइज कीजिएगा। Have a great day today. God bless you all. Take care of your health. See you soon.